जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में BPSC के माध्यम से यहाँ पर टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम जारी हो चुका है, इसका फॉर्म भरना शुरू हो चुका है। मैंने एक फॉर्म भरने का वीडियो भी ऑलरेडी आपको बना के दे दिया है, आप उस वीडियो को देखिए, फॉर्म को कैसे भरना है, कौन सा डेटा कहाँ, सर्टिफिकेट कैसे भरना है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे क्लेरिफाई करके एक वीडियो आपको अपडेट किया, जिसका लिंक भी हमने DISCRIPTION में डाल रखा है। आप भी उस वीडियो को देखें और अपना फॉर्म भरना शुरू कर दें। लेकिन मैं फॉर्म भरते समय भी आपको एक बात बोला था कि थोड़ा इंतज़ार और कर लीजिए, हो सकता है कि बहुत सारे चेंजेस अभी हो रहे हैं, क्योंकि पहले दिन अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे मात्र 500 ही एप्लीकेशन फॉर्म भरे गए हैं। दूसरे दिन की बात करूं तो मात्र 700 या 800 कुछ फॉर्म अपडेट किए गए हैं। तो अभी धीरे-धीरे छात्र सभी चीज़ों को समझेंगे, उसके बाद ही अपना फॉर्म भर सकेंगे। और मैंने फॉर्म भरने का वीडियो एक अपलोड भी कर दिया, उस वीडियो को ज़रूर जाके देख लीजिएगा आप लोग। फिलहाल देखिए आज जो है, अ, हमारे अतुल प्रसाद जी जो कि चेयरपर्सन है, और अपने ट्विटर को फिर से इन्होंने रीएक्टिव किया है। जी हाँ, आप ही काफ़ी लंबे समय के बाद जो है अतुल प्रसाद जी ने अपना ट्विटर हैंडल को एक्टिव किया है और यहाँ पे एक क्लेरिफिकेशन दिया है इस एग्ज़ाम के फॉर्म को भरने को लेकर, क्योंकि बहुत सारे छात्रों के सवाल उठ रहे थे, उन्हीं सभी चीज़ों पे यहाँ पे अपडेट आया हुआ है। इस चीज़ को हमने Hindi और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में यहाँ पे रखा है, तो इसको समझते हैं हम लोग Hindi में ही। देखिए पहली चीज़ें यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि यदि आपके पास कोई प्रमाण पत्र है तो आपके मार्कशीट जमा करने की आवश्यकता नहीं है। मतलब कि सपोज मान लीजिए कि आपका, अ, सपोज यहाँ पे सर्टिफिकेट जिस चीज़ का मांगा जा रहा है ना, प्रमाण पत्र जो है मांगा जा रहा है, जैसे कि मान लीजिए कि आपका ग्रेजुएशन का ही है, यहाँ पे अगर आपके पास, उम, सर्टिफिकेट है उसका, जैसे कि सर्टिफिकेट क्या होता है तो उसमें आपको बताया रहता है कि आप फर्स्ट डिवीज़न है, सेकंड डिवीज़न है या थर्ड डिवीज़न है, तो वो सर्टिफिकेट होता है। मार्कशीट होता है आपका जो कि, अ, जैसे कि आपका पूरा स्कोर बताता है, है ना। जैसे बहुत सारे छात्र पूछ भी रहे थे कि सर मेरा सीजीपीए में है तो हम कैसे, अ, बताएँ कि यहाँ पे मेरा परसेंटेज कितना है, ये सवाल उठ रहे थे ना। तो आप जो है अपना अगर सीजीपीए में मार्क्स, अ, सर्टिफिकेट निकाल चुके हैं, है ना अपने, तो उस सर्टिफिकेट को आप अपलोड कर सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। मार्क्स बताने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे, ठीक है। जो भी पॉइंटर है वो वहाँ पे डाल दीजिएगा कि ये हमारा पॉइंट है, इतना हमारा आया हुआ है सीजीपीए में, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ तो क्लियर कर दिया गया है, यानी कि आपके प्रमाण पत्र है तो मार्कशीट जमा करने की आवश्यकता नहीं है किसी भी टॉपिक पे, ठीक है। बहुत सारे छात्र जैसे कि CTET, अ, एग्ज़ाम देते हैं तो वो पूछते हैं वहाँ पे कि सर, अ, CTET एग्ज़ाम दिए हैं उसमें हमारा कहाँ पर जो है सर्टिफिकेट नंबर है, ये सवाल बहुत उठ रहे थे। तो उसके लिए भी यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि मैं आगे चलता हूँ बताऊँगा, उस चीज़ को भी क्लियर करूँगा। दूसरा अपडेट है यहाँ पे कि देखिए भाषा का जो आपका ऑप्शन चुनना है, है ना, ये भाषा वाला ऑप्शन जो चुनना है, जैसे कि एक तो English आपका मस्ट है ही, English आपको 25 नंबर का देना ही है। 75 नंबर का जो है आपको ये एक भाषा चूज़ करना है, सेलेक्ट करना है, चाहे आप Hindi कीजिए, उर्दू कीजिए या बांग्ला कीजिए। तो आपको फॉर्म भरते समय ये चीज़ मांगा जा रहा है, लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि जो भी छात्र भाषा के पेपर में परीक्षा के दौरान यहाँ पे आप जो है Hindi, उर्दू या बांग्ला को चयन कर सकते हैं आप। यानी कि जो भी देखिए O O M R base exam होगा आपका, तो ओ एम आर बेस होगा तो वहाँ पे गोला रंगने को आएगा, है ना। तो जैसे ही Hindi, उर्दू या बांग्ला में आपको गोला रंगना है तो उस जगह को आपको रंग देना होगा। जैसे कि Hindi के लिए होगा तो Hindi के लिए आपको गोला रंग देना होगा, तो आपका पेपर Hindi में समझा जाएगा कि आपने Hindi वाला पेपर दिया है। तो ये चीज़ें यहाँ पे क्लियरफाई किया है, है ना। फॉर्म भरते समय इस चीज़ को आप वहाँ पे अपडेट नहीं किया गया, तो ये बोला गया है कि आप जो है फॉर्म एग्ज़ाम देते समय परीक्षा के दौरान ही आप Hindi, उर्दू या बांग्ला का कोई एक भाषा का चयन कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे आपका पचहत्तर नंबर का ये एग्ज़ाम होगा। लेकिन English तो कंपलसरी है ही आपका यहाँ पे, जो कि पच्चीस नंबर का पूछा जाएगा। तो यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा, ये कक्षा एक से पाँच तक और कक्षा नौ से दस तक और कक्षा ग्यारह से बारह तक, इन सभी के लिए एक भाषा का पेपर देना अनिवार्य है, जैसा कि यहाँ पे आपको बोला गया था। दोस्तों, इससे पहले एक छोटी सी अपडेट बता दें कि अगर आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए चक्षु पब्लिकेशन लेकर आया है BPSC के लिए बेस्ट प्रैक्टिस बुक, जो कि भाषा से ये संबंधित है। और इसके में आपको बता दें कि करीब 2500 से भी ज़्यादा प्रश्नों की संख्या मिलेगी, 25 प्रैक्टिस सेट मिलेगा आपको इसके लिए। और ये जो है आपका एस सी ई आर टी के जो सिलेबस पैटर्न है उसी के आधार पे है, यानी कि प्राथमिकी हो या माध्यमिक हो या उच्च माध्यमिक की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम देने जा रहे हैं, तो आप चक्षु पब्लिकेशन का ये बुक ले सकते हैं। बिल्कुल सिलेबस वाइज यहाँ पे सारा डिटेल दिया गया है, आपके प्रैक्टिस सेट भी दिए गए हैं। अगर आप SAMANYA ADHYAYAN के लिए भी पुस्तक लेना चाहते हैं तो यहाँ पे 2350 वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के साथ साथ यहाँ पे 20 प्रैक्टिस सेट भी दिया गया है, जो कि ये एमसीक्यूज बेस्ड आपका प्रैक्टिस सेट दिया गया है। इन दोनों पुस्तकों को लेने के लिए आप नीचे DISCRIPTION में लिंक दिया गया है, आप डायरेक्टली जाके खरीद सकते हैं। या फिर आप जो है इसका जो है BPSC का जो स्टडी गाइड भी लेना चाहते हैं तो भी वो ले सकते हैं, उसका भी लिंक दे दिया गया है। आप चक्षु पब्लिकेशन के बुक को किसी भी आप अपने नज़दीकी कोई किताब दुकान होगा वहाँ से भी खरीद सकते हैं या ऑनलाइन भी घर बैठे मंगा सकते हैं। ये बेस्ट बुक है आपकी परीक्षा की तैयारी को लेकर। मैं इसका एक पीडीएफ भी दिखला दूं। जैसे कि ये बुक है, आपको देख सकते हैं, ये बुक का आपका पीडीएफ है। इस पीडीएफ को आप लोग देख सकते हैं। सिलेबस आपका क्लियर कर दिया गया है, जो भी आपका BPSC का सिलेबस रहता है कि कौन-कौन सा टॉपिक से कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पे दे दिया गया। इसके साथ ही ये प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं, इन प्रैक्टिस सेट को घर बैठे लगाइए और इसका सॉल्यूशन भी साथ में दिया गया है। अगर आप आंसर देखेंगे इनके तो इसका सॉल्यूशन भी साथ में दिया गया है कि इसके क्या उत्तर हैं। उत्तर के साथ साथ यहाँ पे व्याख्या दिया हुआ है हर प्रैक्टिस सेट के साथ। तो आपके लिए ये बुक जो है बेहतरीन होगा अपनी परीक्षा को बेहतर से निकालने के लिए। तो चलिए आगे बात करते हैं तीसरे ट्वीट के बारे में, यानी कि तीसरा अपडेट क्या दिया गया इनके द्वारा। तो ये क्लैरिफाई किया गया कि यदि कोई प्रमाण पत्र संख्या नहीं है तो आप उसके जगह एन ए लिख सकते हैं। एन ए यानी कि नॉट अटेम्प्ट, है ना, मतलब आपके पास नहीं है, ठीक है, वो डाटा नहीं है, जो भी चीज़ें मांगा गया, यदि कोई भी प्रमाण पत्र है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि बहुत सारे छात्रों के पास जो है जैसे कि सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, तो उसका सर्टिफिकेट अगर नहीं है और उनको जो है तीस अगस्त से पहले, जैसे कि उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला भी था कि तीस अगस्त से पहले जो है आपका जो है एग्ज़ाम हो गया है, जो उसका सर्टिफिकेट अगर नहीं भी है तो आप वहाँ पे एन ए लिख सकते हैं, है ना। तो अब यहाँ पे एक चीज़ तो डाउट रह ही गया कि क्या जो BPSC का में अपियरिंग होने वाले जो छात्र थे CTET देने वाले, वो भी एन ए लिख कर आगे बढ़ सकते हैं क्या? लेकिन उसके बाद एक ट्वीट और इन्होंने कर दिया जिसमें कि इन्होंने एक अपडेट दे दिया कि BPSC जो है CTET में शामिल होने वाले उम्मीदवारों की अनुमति देने या इनकार करने के लिए नहीं है। क्योंकि ये जो है अपना पलड़ा झाड़ दिया है इस चीज़ को लेकर, क्योंकि आप अगर फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पे CTET का प्रमाण पत्र मांगा जा रहा है उत्तीर्णता का, है ना, कक्षा एक से पाँच हो उसी के लिए तो उत्तीर्णता का वहाँ पे मांगा जा रहा है। तो ये क्लियरिफाई यहाँ पे ये कर दिया कि CTET अपीयरिंग वाले यहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं है अप्लाई करने के लिए, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो तीसरी चीज़ लिखी गई है कि यदि कोई प्रमाण पत्र संख्या नहीं है, ये अदर डॉक्यूमेंट्स की बात की जा रही है यहाँ पे कि अगर आपके पास प्रमाण पत्र की संख्या नहीं है तो आप वहाँ पे एन ए लिख सकते हैं। एन ए यानी कि नॉट अटेम्प्ट होता है, तो ये आप एन ए लिख के आगे बढ़ सकते हैं, इस फॉर्म को यहाँ से भर सकते हैं इस तरह से। तो ये चार तरह के जो है ट्वीट उन्होंने अपने ट्विटर में लिखा है और इस चीज़ को यहाँ पे क्लेरिफाई किया है कि पहला चीज़ तो you need not submit the marksheet if you have certificate, है ना, आपको मार्कशीट डालने की ज़रूरत नहीं है अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो, है ना, किसी भी कॉलम में जो चीज़ें मांगी जा रही हैं। और अगर सर्टिफिकेट नहीं है और आपके पास ऑनलाइन मार्कशीट है तो आप मार्कशीट यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है, प्रोविजनल है प्रोविजनल अपलोड कर सकते हैं। In the language paper during the exam itself you can select Hindi, Urdu और बांग्ला, यानी कि आपको यहाँ पे चीज़ मैंने बोला कि English तो कंपलसरी है आपको देना पच्चीस नंबर का। अब जो पचहत्तर नंबर का एग्ज़ाम होगा उसमें आपको Hindi, उर्दू या बांग्ला सेलेक्ट करना है, तो एग्ज़ाम के समय आपको सेलेक्ट करके उसका गोला रखना होगा, वहाँ पे बताना होगा चूँकि ये O M R base exam है। तीसरा है कि if there is no certificate number you can write, you can may write N A, वहाँ पे एन ए आप लिख सकते हैं, ये ध्यान में रखिएगा।
कोई भी सर्टिफिकेट नंबर आपके पास नहीं है तो। ये सवाल तभी खड़ा होगा जब आप जो है यहाँ पे बहुत सारे छात्रों से बोला जा रहा है कि CTET का सर्टिफिकेट नंबर डालने के लिए। बहुत सारे छात्रों के पास सर्टिफिकेट नंबर नहीं है, वो सीरियल नंबर डाल रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, सीरियल नंबर से भी यहाँ पे पता चल जाएगा, लेकिन आप वहाँ पे अब जो है एन ए भी डाल सकते हैं। लेकिन इस चीज़ को लेकर एडिट करने का ऑप्शन अभी तक जो है मुझे तो नहीं दिखा है, है ना। अगर आप जो भी छात्र को दिखेगा एडिट करने का ऑप्शन तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर, ताकि औरों का फ़ायदा हो सके। क्योंकि अभी तक अगर आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया है, है ना, और एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा है तो शायद इसको सुधार कर सकते हैं, लेकिन आप फाइनली सबमिट कर दिए हैं तो एडिट करने का आपके पास ऑप्शन आना चाहिए। आयोग को यहाँ पे इसका ऑप्शन देना चाहिए एडिट करने का, जो कि उसमें सुधार किया जा सके, है ना। CTET वाला जो है आप लोग अपना जिसके पास सर्टिफिकेट नहीं है वहाँ पे एन ए लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ नहीं किया गया कि क्वालिफाई है, हमारा 89 नंबर है, हमारा 92 नंबर है तो ही उनको सर्टिफिकेट नंबर मिल रहा है, तो वो अपलोड कैसे करेंगे जिनके पास कम नंबर है, क्योंकि यहाँ बिहार में कम नंबर पर भी सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। तो इसलिए एन ए यहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है, अगर वो सर्टिफिकेट नंबर नहीं है तो। और जो भी आपका, जैसे कि मान लीजिए एन ए लिख दिया और सर्टिफिकेट है जो भी आपका, मान लीजिए सर्टिफिकेट तो होगा ही आपका, वो मार्कशीट हो सकता है, सर्टिफिकेट हो सकता है, तो वो आप उसको अपलोड कर दीजिएगा। 100 के बी से कम में उसका फाइल बना के पीडीएफ उसको अपलोड कर दीजिएगा। डेट मेंशन कर दीजिएगा जिस डेट में आपका ये सर्टिफिकेट इशू हुआ है, बट सर्टिफिकेट नंबर उस पर अगर नहीं लिखा है तो वहाँ पे आप एन ए लिख सकते हैं। तो ये तीनों चीज़ समझ गए। चौथा चीज़ यहाँ पे पलड़ा झाड़ा गया है अपना, it's not for BPSC to allow deny CTET appearing candidate. यहाँ पे क्योंकि बहुत सारा प्रदर्शन हो रहा था छात्रों के द्वारा, इसके ऊपर लगातार ट्विटर हो रहा था, लगातार प्रोटेस्ट हो रहा था, छात्र मंत्रियों के पास मिलने भी गए थे, पर कोई जवाब इसका कोई दे नहीं रहा था, हर कोई अपना अपना पलड़ा झाड़ रहा है। तो यहाँ BPSC के चेयरपर्सन ने भी बोल दिया है कि it is not for BPSC to allow ये और डिनाई, मतलब कि हम ना तो यहाँ पे BPSC अलाउ करती है, ना ही डिनाई, यानी कि इसका आपको देने के लिए निरस्त करती है, है ना, CTET अपीयरिंग कैंडिडेट्स के लिए। तो ये अभी भी चीज़ें क्लियर नहीं की गई है, आयोग को यहाँ पे इस चीज़ का क्लियर करना चाहिए और इनको भी मौका दे देना चाहिए जो अपीयरिंग वाले छात्र हैं, क्योंकि ये अपनी ज्वाइनिंग तो मांग नहीं रहे हैं, है ना, ये अपनी ज्वाइनिंग तो मांग नहीं रहे हैं, ये एग्ज़ाम देने के लिए ही यहाँ पे तत्पर हैं, तो एग्ज़ाम देने दीजिए इन सभी छात्रों को और एक एडिट कर दीजिए फॉर्म में कि CTET अपीयरिंग वाले भी अपना यहाँ पे अप्लाई कर सके इस BPSC के फॉर्म को लेकर। तो ये दोस्तों चार तरह के अपडेट आए हुए थे इस बहाली की प्रक्रिया को लेकर। तो इस पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। आशा करते हैं कि चीज़ें समझ में आई होंगी, नीचे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएंगे। जय हिंद साथियों, मिलेंगे अगले वीडियो में।